So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस lecture में हम बात करेंगे the grand renaissance dam की controversy के बारे में, because ये डैम इथोपिया कंट्री जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट की एक कंट्री है जो ईस्ट अफ्रीका में लोकेटेड है, तो उस कंट्रीज़ में ये the grand renaissance dam बन रहा है, वहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहा है। तो इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ पर कंट्रोवर्सी है ये इथोपिया, इजिप्ट एंड ये सूडान। सो इन तीन कंट्री के बीच में ये कंट्रोवर्सी है। सो because ये जो डैम जो बन रहा है वो इथोपिया में बन रहा है। सो इसी चीज़ को देखते हैं इजिप्ट और सूडान इस डैम की कंस्ट्रक्शन पर ऑब्जेक्ट उठा रहे हैं, because अगर ये डैम बनता है तो उनके यहाँ से जो नाइल रिवर की जो जाते हैं तो नाइल रिवर में जो पानी का जो फ्लो है वो डाउन स्ट्रीम उनकी तरफ जाता है, तो डाउन स्ट्रीम में जो पानी का जो वाटर फ्लो है वो कम हो जाएगा। ये कंसर्न अगर ये डैम बनता है तो जानेंगे इसमें कि जो कंट्रोवर्सी है बिटवीन थ्री कंट्रीज, जो तीन कंट्रीज हैं इथोपिया, इजिप्ट और सूडान, इनके बारे में देखेंगे। प्लस में रिवर नाइल है, जो नाइल रिवर, तो इसके बारे में थोड़ा देखेंगे इस lecture में। सो, ये कटआउट है न्यूज़पेपर का, तो इसमें पता चलेगा ये नाइल डैम डिस्प्यूट जिसमें सूडान, इजिप्ट और इथोपिया कंट्रीज हैं are agree to to hold more talks, because अभी हाल फिलहाल रिसेंटली में, रिसेंट टाइम में ही कुछ बातें अभी स्टार्ट हुई हैं, इसी चीज़ इसी चीज़ वजह से ये टॉपिक अभी न्यूज़ में। So three countries will hold more talk over disputed dam. So अभी ये disputed this month after previous negotiation fail to reach a deal. So अभी जो फेल हुआ, सो इस चीज़ को ध्यान देंगे अगर। Then इसके बाद आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, because in groups में इसमें इंपॉर्टेंट लिंक्स डाउन शेयर होती हैं, लाइक हमारी जो वीडियो है उसमें उसकी। सो आप इन ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। सो इस पिक्चर में देखते हैं जो ग्रैंड इथोपियन रेनेसेंस डैम है तो उसकी लोकेशन पता चलेगा। सो ये ईस्ट अफ्रीका में देखें तो ये इथोपिया कंट्री है जिसकी कैपिटल एडिस अबाबा है। सो इस कंट्री में इस और ये कंट्री है सूडान। सो सूडान और इथोपिया कंट्री के जो बॉर्डर के पास में यहाँ से ब्लू नाइल रिवर फ्लो करती है, तो उस ब्लू नाइल रिवर के वहीं पर ये grand renaissance renaissance dam construct हो रहा है। सो यहाँ से, से सूडान और जहाँ से और इसके आगे ही इजिप्ट कंट्री है। सो उसी वजह से अगर ये डैम जो कंस्ट्रक्ट होता है तो जो नाइल रिवर है तो उसके जो डाउनस्ट्रीम फ्लो पर जो वाटर फ्लो है उस पर इफेक्ट पड़ेगा, ऐसा ही इन दो कंट्रीज़ का कहना है, जिसमें ये इजिप्ट और ये सूडान कंट्रीज हैं। सो ये दो कंट्री बोलती हैं कि अगर ये डैम कंस्ट्रक्ट होता है तो नाइल रिवर के वाटर फ्लो पर थोड़ा इफेक्ट आएगा, जिससे उसमें पानी की पानी का जो फ्लो है वो कम हो जाएगा, और उनसे इस चीज़ की वजह से जो सूडान और इजिप्ट में रहने वाले पॉपुलेशन है उसको इफेक्ट पड़ेगा। सो ये कुछ पिक्स हैं जो उस डैम की जो वहाँ पर कंस्ट्रक्शन होनी है, तो काफ़ी बड़ा ये डैम है। सो अगर ये डैम कंस्ट्रक्ट होता है तो अफ्रीका का सबसे बड़ा ये डैम होगा। सो इस चीज़ को आप याद रखना। So the grand renaissance dam, so इसमें देखें तो ये पाँच बिलियन डॉलर का, पाँच बिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। जो, so that will be the largest hydro electric dam of in Africa. So जो कि एक पार्ट है द एम्बिशन जो इथोपिया का। सो अगर ये कंप्लीट होता है तो it, it will be Africa's largest dam. So इस चीज़ को भी आप याद रखना। देन इसके बाद डैम जो कि लोकेटेड है इथोपिया के बॉर्डर के पास है, जहाँ पर ब्लू नाइल जो रिवर है, जो ट्रिब्यूटरी है नाइल रिवर की, वहाँ से फ्लो करते हैं। सो ये जो डैम है वो जस्ट बारह मील दूर है, जो बॉर्डर जो है सूडान और इथोपिया के दोनों कंट्रीज के बीच का जो बॉर्डर है वहाँ पर ये डैम कंस्ट्रक्ट होना। सो सिर्फ बॉर्डर से बारह मील दूर। सो इस चीज़ को भी याद रखना। सो देन इसके बाद it will have paramount economic value. So इसमें बताया गया है कि सो इस डैम की जो इकोनॉमिक वैल्यू है इथोपिया के लिए वो काफ़ी ज़्यादा है। सो अगर ये डैम कंस्ट्रक्ट होता है तो उससे जो कंट्रीज़ की जो इलेक्ट्रिक जनरेशन जो कैपेसिटी है वो एकदम डबल हो जाएगी। तो ये इतना काफ़ी इंपॉर्टेंट जो इतना इकोनॉमिक वैल्यू है इथोपिया के लिए। सो इसी चीज़ की वजह से वो ये अभी अड़ा है कि ये डैम इसी वजह से हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। देन अगर ये ऐसा होता है देन इसके वाला जो उसकी जो अर्निंग होगी जो ईयर्स में एनुअली देखा जाए वो बिलियंस ऑफ डॉलर में होगी। तो इस चीज़ को भी याद रखना। डोंट बिकॉज अगर सो जब ये डैम इलेक्ट्रिसिटी जब कंस्ट्रक्ट वो कंस्ट्रक्ट करेगा तो वो जो इथोपिया उसको एक्सपोर्ट करेगा सूडान, साउथ सूडान या जो बाकी नेबरिंग कंट्री है और अफ्रीका कंट्री है, तो इस वजह से वहाँ पर जो मिलियंस ऑफ डॉलर या बिलियंस ऑफ डॉलर वहाँ पर अर्न होंगे। तो ये काफ़ी इसी वजह से बहुत बढ़ ज़्यादा ही पैरामाउंट इकोनॉमिक वैल्यू हो जाती है इथोपिया के लिए। देन इसके बाद तो इसमें देखा जाए तीनों कंट्रीज़ के बारे में या उनकी लोकेशन देखा जाए तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट, तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ईस्ट में जो ईस्ट अफ्रीका तो वहाँ पर ये इथोपिया कंट्रीज है। तो इसकी जो कैपिटल है वो है एडिस अबाबा। सो एडिस अबाबा ये इथोपिया की कैपिटल है। Then Sudan, सो सूडान की कैपिटल है खार्तूम। सो इस चीज़ को भी याद रखना। देन यहाँ पे है इजिप्ट। सो इजिप्ट की जो इजिप्ट की कैपिटल है कायरो। तो ये तीन कंट्री इसमें इन्वॉल्व है इस डैम कंट्रोवर्सी में, बिकॉज यहाँ से जो ब्लू नाइल जो है, जो नाइल रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है, तो यहाँ से वो होते है, सो यहाँ से फ्लो करती है। और जो ब्लू नाइल जो रिवर है उसका जो पानी है वो नाइल रिवर में काफ़ी ज़्यादा फ्लो करता है। तो इसी चीज़ की वजह से अगर ये जो डैम बन जाता है ब्लू नाइल रिवर पर, तो जो नाइल रिवर का जो वाटर है वो काफ़ी कम होगा। तो इसी चीज़ की वजह से ये दोनों कंट्रीज जो सूडान और इजिप्ट हैं वो कंसर्न दिखा रहे हैं, अपना शो कर रहे हैं। सो, और इस पिक्चर में देखें तो नाइल रिवर का सो नाइल रिवर जो यहाँ से लेक विक्टोरिया से स्टार्ट होती है तो पहले वो वाइट नाइल जो होती है, सो यहाँ से ब्लू नाइल जो इथोपिया वाइट नाइल नाइल जो कि लेक विक्टोरिया से होते हुए स्टार्ट होती है, तो यहाँ पर ये सूडान में मिलती हैं। सो जब जब दोनों रिवर वाइट नाइल और ब्लू नाइल रिवर थे तो यहाँ से नाइल रिवर स्टार्ट होती है। तो ये नाइल रिवर रिवर सूडान से लेके हुए इजिप्ट से लेके हुए नाइल रिवर मेडिटेरेनियन सी में ही फ्लो कर जाती है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो ये इजिप्ट, सूडान और Ethiopia. So Nile river properly अब नाइल रिवर देखा जाए मतलब जहाँ से वाइट और ब्लू नाइल है तो वो सूडान से स्टार्ट होती है और इजिप्ट से होते हुए मेडिटेरेनियन सी में वो गिर जाती है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then नाइल रिवर के बारे में और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देखें तो ये लॉन्गेस्ट रिवर है पूरे वर्ल्ड की। सो लॉन्गेस्ट रिवर है नाइल रिवर। सो then इसके बाद सेकंड रिवर कौन सी आ जाती है? Amazon river. So Amazon second है और फर्स्ट है नाइल रिवर। सो इसकी जो वो और ओवर ओवरऑल जो लेंथ देखा जाए तो फोर्टी वन हंड्रेड माइल्स है और अमेजन की है fourteen hundred fourteen thousand sorry four hundred four thousand miles. So इससे सेकंड नंबर पर। सो इस चीज़ को भी याद रखना। सो ये इक्वेटोरियल है। सो फील्ड लेक लेक विक्टोरिया से स्टार्ट होती है और इसकी फाइनल डेस्टिनेशन जो कहाँ बह जाती है वो मेडिटेरेनियन सी में ये गिरती है। तो इस चीज़ को, इन पॉइंट्स को आप याद रखना, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देन इसके अलावा among the country the share, so इस जो जो कंट्री जो इस नाइल रिवर को शेयर करते हैं, टू तो एक वो ही है कि इनमें से एक सूडान हो गया, इजिप्ट, देन इजिप्ट के अलावा इजिप्ट जो कि डेजर्ट नेशन है उसकी जो पॉपुलेशन जो हंड्रेड मिलियन पॉपुलेशन है इस पर डिपेंड करती है literally the creation of the Nile river. So इस पूरी रिवर पर ही वो डिपेंड करती है इनकी population. So relying on the river of the ninety percent of its fresh water needs. So इसका जो फ्रेश वाटर की जो नीड्स है इजिप्ट की वो पूरी नाइन्टी परसेंट जो पूरी नीड्स है वो इस रिवर से ही वो होती है। सो ये इसी वजह से इजिप्ट के लिए ये रिवर जो नाइल रिवर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ऐसे ही इथोपिया के बारे में देखें, इस जो ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है उसकी जो एक सौ बारह मिलियन पॉपुलेशन है, it contribute the lion share of the Nile river water with its three tribute. So इसकी जो तीन ट्रिब्यूटरीज हैं वो इथोपिया में रहती हैं। लाइक पहली ब्लू नाइल जिस पर ये डैम बनना है, then second one is Sobat and third one is Atbara. So इस चीज़ को आप याद रखना। सो एक कैरी कितना eighty four percent of water total Nile river का यहाँ से निकलता है। तो ये इसी वजह से अगर इन पर डैम बन जाता है तो उसका जो नाइल रिवर का जो वाटर जो फ्लो है वो काफ़ी डिक्रीज हो जाएगा। तो इसी वजह से ये दोनों कंट्री कंस्ट्रेंट अपना शो कर रही हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद डिस्प्यूट देखा जाए, सो द नाइल रिवर जो कि अफ्रीका की लॉन्गेस्ट रिवर है, ऑल्सो वर्ल्ड की भी। So it the centre of the decade long complex dispute, because इसके अलावा और भी काफ़ी सारे डिस्प्यूट हैं। सो काफ़ी सारे डिकेड से ऐसे डिस्प्यूट जाते हैं। सो इनमें से ये एक, एक one of one of the them disputes है। So it involving several country that are dependent on the reverse water. So पानी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वान्टिटी इम्पोर्टेंट वो है, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा ऐसे इसमें कंट्रीज सेवरल कंट्रीज हैं उनमें डिस्प्यूट है। सो ऐसी चीज़ में देखा जाए तो at the forefront of this dispute Ethiopia and Egypt. So Egypt, Ethiopia Egypt के बीच में ये तो है जिसमें सूडान भी इस है तीसरा कंट्री। सो इस चीज़ को भी याद रखना।
Having found itself drag into the issue. So the Nile is a necessary water source in the region. So इस रीजन में जो नाइल रिवर है वो एक नेसेसरी वाटर सोर्स है। And Egypt has the consistently object to dams construction. और जो इजिप्ट है वो हमेशा और कंसिस्टेंटली उस पर ऑब्जेक्ट उठाता आया है और बोलता रहा कि इट इम्पैक्ट वाटर फ्लो बोलता है, और ये हमेशा ये बोलता है कि ये वो वाटर फ्लो जो नाइल रिवर का वो उस पर इम्पैक्ट डालेगा, ये इजिप्ट का कहना है। देन और इसमें देखा जाए सो यहाँ से जो ग्रैंड इथोपियन रेनेसांस डैम है जो इथोपिया के अंदर है, तो यहाँ से अगर ये कंस्ट्रक्ट होता है तो यहाँ से जो ब्लू नाइल रिवर है तो इसकी यहाँ पे फ्लो पर इफेक्ट पड़ेगा। तो जो जब ये नाइल रिवर जो आएगी सूडान और प्लस इजिप्ट में, तो उस पर जो पानी की जो क्वान्टिटी है वो कम हो जाएगी। तो इसी चीज़ को देखते हुए ये दोनों कंट्रीज ये कंसर्न और जो अपने ऑब्जेक्टिव शो करते हैं इस चीज़ को देखें कि ये डैम नहीं बनना चाहिए, तो ये इस वजह से ये इसको मना करते हैं। सो, इसमें ये बोला है कि it would potentially allow the Ethiopian to gain control of flow of the rivers water. So अगर ये डैम बनता है तो, तो, तो इस वजह से इथोपिया को अलाउ हो जाए, मतलब इथोपिया के पावर आ जाती है कि वो जो कंट्रोल है जो पानी के फ्लो का वो उसको कंट्रोल, मतलब उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उनको टू गेन, उनके ऐसे कंट्रोल गेन हो जाएगा। So Egypt lies further downstream and it's concern that Ethiopia's control over the water could result in the lower water level within its own border. और इसमें ये वो है कि अगर ऐसा होता है तो इथोपिया के जो इथोपिया के पास ऐसा कंट्रोल आ जाता है कि उसके आसपास बॉर्डर में वहाँ पे जो है वाटर लेवल काफ़ी लोअर हो जाएगा। देन इसके अलावा Egypt depends on the Nile for approximately 97% its drinking water. So जैसा मैंने प्रीवियसली बताया है कि जो इजिप्ट है वो 97% इसके ड्रिंकिंग वाटर की वजह से उस नाइल रिवर पर है डिपेंडेंट है। और उसके अलावा इरीगेशन जो सप्लाई है वो भी इसी रिवर से ही आती है। देन इसके अलावा dam would jeopardize the food and water scarcity. So dam के, डैम से वाटर स्कैर्सिटी तो आएगी, उसके अलावा फूड भी, फूड स्कैर्सिटी भी ये लाएगा अगर डैम कंस्ट्रक्ट होता है। देन इसके अलावा it could jeopardize, it could lead to the livelihoods of the ordinary Egyptian citizen, जो इस पर डिपेंड है, लाइक जो इरिगेशन कर रहे हैं तो वहाँ पर जो खेती बाड़ी हो रही है तो वो इसी रिवर से ही आत, इरिगेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है, तो वहाँ से इस पर लाइवलीहुड्स पर भी असर पड़ेगा। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा सूडान की जो लोकेशन है बिटवीन इजिप्ट एंड नॉर्थ में, जो कि इथियोपिया के डाउन साउथ में है, तो वो अप, अचानक ही मतलब इन एडवेंट जो वो इन एडवेंट पार्टी बन जाती है, बिकॉज इजिप्ट तो अपना ऑब्जेक्ट शो कर रहे हैं और इथियोपिया के अंदर वो डैम कंस्ट्रक्ट हो रहा है, बट इथियोपिया और जो नाइल रिवर है वो सूडान से होते हुए आती है, मतलब जब वाइट और, और ब्लू नाइल रिवर, जो वाइट और ब्लू नाइल रिवर बनती हैं तो साउथ सूडान में बनती है। तो इसकी, इसी चीज़ की वजह से सूडान के अंदर भी वाटर स्केर्सिटी की प्रॉब्लम आ सकती है अगर वो डैम बनता है। सो, सो इसी वजह से it, Sudan became an adverse party to this dispute. इसके अलावा but that is not all, Sudan too is concern. So इसके अलावा सूडान भी concern that because if Ethiopia were to gain control over the river it would affect the water level Sudan receive. So Egypt के अलावा सूडान भी वाटर लेवल की जो स्केर्सिटी है, जो कम है, वो भी सूडान फेस करेगा, ऐसा इसमें बोला गया है। Then इस मैप में देखे गए इथोपिया सूडान, मतलब जैसा मैं बताया कि यहाँ से वाइट नाइल, यहाँ से ब्लू नाइल जा रही है, तो यहाँ पे मिल रही है, तो यहाँ से नाइल रिवर जो बन रही है तो सूडान से होते हुए जा रही है और इजिप्ट से तो होते हुए पूरी जा रही है। Then Ethiopia तो कंट्रोल कर लेगा अगर वो डैम बनता है, तो इसमें ये बताया गया। सो इस चीज़ को अब याद रखना। Then अब प्रेजेंट में अभी देखें जाए तो अभी हाल फिलहाल में लेटेस्ट अभी बात मतलब इनमें मीटिंग हुई है इन तीन कंट्री के बीच में, इथोपिया, सूडान और इजिप्ट के बीच में, with a video conference, because अभी कोविड नाइन्टीन का जो पेंडेमिक चल रहा है इसी चीज़ को देखते हुए ये वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू ये मीटिंग हुई है। सो और इसमें जो साउथ अफ्रीका है वो एक ऑब्जर्विंग मेंबर की तरह वो देख रहा है, because, because ये, because जो अफ्रीकन जो यूनियन है उसमें ये एक करेंटली हेड कर रहा है। सो अफ्रीकन यूनियन में जो अभी करंटली जो हेड कौन है वो साउथ अफ्रीका। तो इसी चीज़ की वजह से इस तीन के अलावा साउथ अफ्रीका भी इसमें ऑब्जर्विंग एज ए मेंबर की तरह वो देख रहा है। सो because सो इस चीज़ को आप याद रखना। और जो अफ्रीकन यूनियन जो, जो हेड की जो प्रेसिडेंट है वो एक रोटेटिंग चेयर की तरह रोटेटिंग काउंसिल हो। सो इसमें दो साल तक अभी साउथ अफ्रीका, उसके अलावा उसके नेक्स्ट टू इयर्स में कोई और होगा, तो इस चीज़ को भी याद रखना। So in addition to other international observer, so इसमें इंटरनेशनल ऑब्जर्वर भी आते हैं। सो इसके अलावा despite previous talks the point of contention has not change. Egypt और Sudan are concern about the filling and the operation of the dam. So जो भी जिनकी जो कंटेंशन थी वो सेम है, उनकी चेंज नहीं हुई इजिप्ट और सूडान की, तो इसमें बताया ये गया है। सो, इसमें और देखें तो इथोपिया कंटिन्यू टू इंसिस्ट, मतलब इथोपिया हमेशा मैं डेली डेली तो नहीं कंटिन्यू वो यही इंसिस्ट करता है कि dam is required to meet needs of its population. So Ethiopia ये बोलता है कि जो डैम, डैम की जो रिक्वायरमेंट है वो उसकी पॉपुलेशन की नीड्स है। एंड और ऐसा वो, वो ये बोलता है कि और ऐसा ये और इथोपिया ये भी बोलता है कि अगर डैम बनता है तो डाउन स्ट्रीम के जो वाटर फ्लो है उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये इथोपिया का कहना है। सो इथोपिया ये बोलता है कि अगर डैम बनता है, डैम कंस्ट्रक्ट होता है तो जो वाटर का जो, जो वाटर की जो डाउन स्ट्रीम है उस पर कोई भी मतलब कोई भी इस पर जो वाटर डाउन स्ट्रीम है उस पर कोई भी वाटर लेवल की सप्लाई वो कम नहीं होगी, ऐसा इथोपिया बोलता है। Then अगर इसमें आगे देख वे फॉरवर्ड में, वे फॉरवर्ड, फॉरवर्ड में देखा जाए तो इथोपिया और इजिप्ट को should be ready to make significant concession to avoid catastrophic escalation in this seemingly intractable dispute. So Ethiopia Egypt को ऐसी चीज़ों को जो सिग्निफिकेंट कंसेंस है उसमें देखना चाहिए और बातों से इन चीज़ों को, ये मीटिंग से इन चीज़ों को सॉल्व करना चाहिए। और इसके अलावा ये इंडिया और ऐसी जो कंट्रीज़ हैं उनको इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, जो हमें इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो इंडस वाटर ट्रीटी जो साइन की गई उससे थोड़ी बहुत इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, बिकॉज लेनी चाहिए ताकि जैसे कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में ट्रीटी अभी एग्जिस्ट करती है, तो इंडिया पाकिस्तान जब एक कंट्री जो एकदम इनेमी टाइप की जो कंट्रीज़ हैं वो जब ऐसी कंट्री ऐसी ट्रीटी के बेसिस पर जो वाटर की जो वाटर की जो डिस्प्यूट है उनको सॉल्व कर सकते हैं, तो ये जो इथोपिया, इजिप्ट और सूडान जो कंट्रीज़ हैं वो ही क्यों नहीं कर सकते। तो इथोपिया, सूडान और जो इजिप्ट कंट्रीज़ हैं वो इंडिया पाकिस्तान की जो इंडस वाटर ट्रीटी है उससे थोड़ा इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। सो दैट सो ये जो treaty Indus water treaty, the treaty has been functioning smoothly and endured three wars over nearly six decade. So जितना सो इसमें जो वॉर का भी इस ट्रीटी पर वॉर का भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। सो इस इस चीज़ को देखते हुए इन तीनों कंट्रीज़ को इंडिया पाकिस्तान से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए by the Indus water treaty. So इसमें ये बताया गया है। सो अगर इसमें अफ्रीकन यूनियन के बारे में देखा जाए, सो बिकॉज जो इसमें फोर्थ मेंबर जो था साउथ अफ्रीका, जो कि अफ्रीकन यूनियन को हेड कर रहा है, तो उसके इस बेसिस पर अफ्रीकन यूनियन भी थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है। सो अफ्रीकन यूनियन के बारे में देखा जाए, it is a continental union है जिसमें 55 मेंबर स्टेट्स हैं, तो जो 55 मेंबर हैं वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ही हैं। सो ओवरऑल पॉपुलेशन देखा है तो 1.3 बिलियन पीपल उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो कि 29 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर में ये फैले हुए हैं। So it includes popular world like landmark जो पूरा है लैंडमार्क लाइक इसमें सारे डिटेल्स भी आ जाता है, देन इसमें नाइल रिवर भी आ जाती है, तो उस चीज़ को भी याद रखना। एंड देन इसके अलावा जो अफ्रीकन यूनियन है अनाउंस द सिर्ते डिक्लेरेशन। सो जब जी अफ्रीकन यूनियन कहाँ का अनाउंस हुआ था, सिर्ते डिक्लेरेशन, जो कि सिर्ते कहाँ पर है, लीबिया में, on 9 September 1990 on the calling for establishment of the African Union. तो इस चीज़ को भी याद रखना, अफ्रीकन यूनियन सिर्ते डिक्लेरेशन में अनाउंस हुआ था या एस्टेब्लिशमेंट इसकी हुई थी, जो कि लीबिया में है। देन इसके अलावा African Union was launch as the successor of the Organisation of the African Unity, जो कि 2002 में था। तो इस चीज़ को भी याद रखता है, अफ्रीकन यूनियन सक्सेसर था Organisation of the African Unity, इस चीज़ को याद रखना। सो इसके हेडक्वार्टर देखा जाए एडिस अबाबा में, जो कि इथोपिया में। फाउंडर कौन था, मुअम्मर अल गद्दाफी। सो ये वही गद्दाफी है जिसको फांसी हुई थी। देन इसके अलावा इसके फाउंडिंग है 2002 Durban South Africa, political centre Addis Ababa, then Johannesburg जो कि साउथ अफ्रीका में, एडिस अबाबा जो कि इथोपिया में। मेंबर मेंबर कंट्रीज 55 मेंबर स्टेट हैं। और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन देखा जाए तो Organisation of African Unity, then African Economic Community, ये भी इनकी पेरेंट पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। देन आप UPSC Library को सब्सक्राइब कर सकते हैं और press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।